कांग्रेस के पूर्व प्रदेश उपाध्यक्ष और वरिष्ठ नेता शंकर चंद रमोला का आरोप है कि प्रदेश में भ्रष्टाचार चरम पर है। हाल ही में सामने आए यूकेएसएसएससी और अन्य भर्ती घोटाले इसका सबूत है। शंकर चंद रमोला ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि उत्तराखंड राज्य की स्थापना जिस उद्देश्य को लेकर हुई थी वह सब सपने धूमिल हो गए हैं। प्रदेश का हर वर्ग आज परेशान है, जिसमें भाजपा और कांग्रेस दोनों के लोग शामिल हैं। वहीं उन्होंने कहा कि भर्ती घोटाला प्रकरण की सीबीआई जांच कराकर दोषियों को सलाखों के पीछे भेजना चाहिए।
राजनीतिक माहौल है, ऐसे में जो प्रदेश उत्तराखंड बनाया गया था, लगता नहीं कि सपने पूरे हो पाएंगे।
देखिए, जब हमने उत्तराखंड बनाने की बात करी थी, आंदोलन करे, हमने सोचा था हमारी अपनी सरकार होगी, अपने राज्य चलेगा, लेकिन हम उससे पछता रहे हैं। इतना भ्रष्टाचार आज है, इतना कभी नहीं था, इतना यूपी में भी नहीं है। तो हम ये देख रहे हैं कि आज राजनीतिक सोच वाले नहीं है, आज व्यक्तिगत स्वार्थों को लेकर कर रहे हैं। भ्रष्टाचार चरम सीमा पे है, इसमें तो कोई सोच ही नहीं रहा। हर व्यक्ति कमाई की तरफ है, चाहे कोई भी दल हो, एक दल नहीं, सारे राजनीतिक दल कमाई की तरफ लगे हुए हैं।
ऐसे में जो अभी भर्ती घोटाला सामने आया है, उसको लेके क्या कहेंगे?
ये कहिए भर्ती घोटाला हुआ, इस पर जांच बिठा रहे हैं, हमने लोक सेवा आयोग को दे दिया, उनका क्या क्या जिन्होंने घोटाला किया उनको सजा दो ना पहले, तब तो सुधरे। ये सब दिखावा है, कुछ नहीं, उनका कुछ नहीं होगा। अब भी बता रहा हूँ, तुमने आयोग उठा दिया, आयोग भंग कर दिया, ये कुछ नहीं। अरे खाने वाले भी तो यही है।
तो आप लोग क्या मानते हैं, सीबीआई जांच होनी चाहिए या नहीं?
बिल्कुल होनी चाहिए, सीबीआई जांच होनी चाहिए और सख्ती के साथ होनी चाहिए,
क्या लगता है कि इसमें सपूत पुरुष नेता हैं कि इनका भी नाम उजागर होगा?
सबका होगा। ये इस मैक्सिमम नेता ही सम्मिलित हैं, मंत्री तक सम्मिलित हैं।
ठीक है।